भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित कराने के लिए आचार्य पीठ तपस्वी जी की छावनी रामघाट के विश्व कल्याण सनातन धर्म संसद का आयोजन किया गया। सनातन धर्म संसद की अध्यक्षता करते तपस्वी छावनी पीठाधीश्वर जगत गुरु परमहंस आचार्य ने कहा कि 2023 के पहले यदि केंद्र सरकार भारत को हिंदू राष्ट्र नहीं घोषित करती है तो वे 7 नवंबर 2023 को हिंदू राष्ट्र घोषित कराने के लिए अन्न जल का परित्याग कर आमरण अनशन करेंगे। इसके लिए सभी अखाड़ों के संत महंत उनके साथ हैं। सनातन धर्म में भारत हिंदू राष्ट्र घोषित हो, इस अवसर पर अयोध्या के संत महंत धर्माचार्य एवं महामंडलेश्वर सम्मिलित हुए। सनातन धर्म संसद को महंत हरिवंश दास औलिया बापू गुजरात, संकट मोचन सेना राष्ट्रीय अध्यक्ष संजय दास, महंत माधव दास हनुमानगढ़ी, दिगंबर अखाड़ा महंत सुरेश दास, निर्वाणी अनी के श्री महंत धर्मदास, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के ट्रस्टी व निर्मोही अखाड़ा महंत दिनेश दास, हनुमान बाग महंत जगदीश दास, हरिद्वारी पट्टी महंत मुरलीदास, हनुमानगढ़ी से जुड़े महंत बलराम दास, महंत राजू दास सहित तमाम संत महंत व धर्माचार्य मौजूद रहे। आइए सुनते हैं परमहंस ने क्या कहा।
घोषित कराने के लिए विश्व कल्याण सनातन धर्म संसद का आयोजन किया गया, जिसमें संकट मोचन सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री संजय जी रहे और दिगंबर अखाड़े के श्री महंत श्री सुरेश दास जी रहे, निर्मोही अखाड़े के श्री महंत एवं श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के ट्रस्टी महंत श्री दिनेन्द्र दास जी रहे और महंत श्री राजू दास जी थे, महंत श्री धर्मदास जी थे और हनुमानगढ़ी के चारों पट्टी के पूज्य संत महंत रहे। महंत श्री जो है तो हमारे हेमंत दास जी रहे, बाबा नंद रामदास जी रहे और श्री मामा दास जी रहे और अन्यान्य प्रदेशों से, गुजरात से, पंजाब से, महाराष्ट्र से महंत श्री एकनाथ जी रहे और हमारे जो है आजमगढ़ के पीठाधीश्वर श्री श्याम नारायण जी रहे। अन्यान्य प्रदेशों से लगभग उनतीस प्रदेशों के संत महंत महामंडलेश्वर सम्मिलित रहे और भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित कराने के लिए सर्वसम्मति से प्रस्ताव पास किया गया। जनसंख्या नियंत्रण कानून बने, समान नागरिक संहिता लागू हो, गोमाता जो है तो राष्ट्रमाता घोषित हो, इसको लेकर के सर्वसम्मति से यह प्रस्ताव पारित किया गया। और केंद्र सरकार जो है भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करे। अगर 7 नवंबर 2023 के पहले भारत हिंदू राष्ट्र घोषित नहीं हो, हुआ तो मैं तपस्वी छावनी पीठाधीश्वर जगत गुरु परमहंस आचार्य अन्न जल का परित्याग करके भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित कराने के लिए आमरण अनशन करूँगा। और हमारे साथ सभी अखाड़े रहेंगे, सभी संत महंत रहेंगे और सभी हिंदूवादी संगठन रहेंगे और 100 करोड़ हिंदू रहेंगे।
अगर फिर भी हिंदू राष्ट्र नहीं बना तो हम लोग हथियार के बल से हिंदू राष्ट्र घोषित कराएँगे, क्योंकि दुनिया में एक ईसाइयों के देश हैं, संतावन मुसलमानों को देश हैं, हिंदुओं का एक भी देश नहीं है। देश का बंटवारा भी धर्म के आधार पर हुआ, मुसलमानों को पाकिस्तान बांग्लादेश मिला जो इस्लामिक राष्ट्र बन गया, तो कम से कम बंटवारे के बाद बचा हुआ भूभाग हिंदू राष्ट्र बनना चाहिए और ये आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के ही कार्यकाल में संभव है।
महाराज जी, इससे पहले भी आपने हिंदू राष्ट्र के लिए कहा था कि हम जल समाधि ले लेंगे, तो प्रशासन ने उस टाइम आपको क्या आश्वासन दिया था?
उसमें देखिए ऐसा है कि हमने पहले 16 दिन आमरण अनशन किया था, इसके बाद हमसे समय मांगा गया, फिर हमने जल समाधि की घोषणा किया तो कहे राज्यसभा में बहुमत नहीं है, थोड़ा और समय दीजिए, और नवंबर तक राज्यसभा में भी बहुमत हो जाएगा। तो केंद्र सरकार जो है भारत को हिंदू राष्ट्र बनाए नहीं, जिस तरह से देश का इस्लामीकरण हो रहा है, धर्मांतरण हो रहा है, जिहाद बढ़ रहा है, अपराध बढ़ रहा है, आने वाले समय में हिंदू खत्म हो जाएँगे और हिंदुओं के अस्तित्व को बचाने के लिए हिंदू राष्ट्र बनाना अति आवश्यक है, क्योंकि दुनिया के लिए जिस तरह से जीने के लिए ऑक्सीजन सबके लिए जरूरी है, उसी तरह से सनातन धर्म को बचाने के लिए हिंदुओं को बचाना आवश्यक है।